Om Namo Narayan. मित्रों, एक बार फिर से आप सभी व्यक्तियों का स्वागत करते हैं अपने YouTube channel एक हजार आठ उपाय तथा Om Namo Narayan पर। मित्रों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि गुंजा की सहायता से यानी रत्ती की सहायता से किस प्रकार से अगर आपके पास जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं उसका पहना हुआ कोई वस्त्र है या फिर जिसके ऊपर काला जादू हुआ हुआ है उसका पहना हुआ कोई वस्त्र है, तो किस प्रकार से आप दोनों ही सिचुएशन में यानी दोनों ही स्थिति में अपना कार्य सिद्ध कर सकते हैं। अगर आप किसी का वशीकरण करना चाहते हैं, उनका वस्त्र कोई आपके पास है और अगर इसके लिए कोई उनका अंतर्वस्त्र हो, अंतर्वस्त्र जो हमारे शरीर से लगा रहता है, वह वस्त्र अगर आपके पास हो तो वह और भी तीव्र गति से अपना कार्य करेगा। अगर आपके पास अंतर्वस्त्र है उसकी सहायता से भी आप यह कार्य कर सकते हैं। अगर किसी के ऊपर काला जादू हो गया है, वह बीमार रहने लगा है, उसका कारोबार छूट चुका है, वह पैसों की तंगी से इतना परेशान हो चुका है कि वह यही सोचता है हर समय कि कब यह जीवन खत्म हो और उसकी यह दौड़ खत्म हो, तो मित्रों उस कंडीशन में भी आप काली गुंजा की सहायता से उस व्यक्ति का इलाज कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी ऐसी स्थिति इंसान के साथ बन जाती है कि एक स्थिति ऐसी होती है, वह तंत्र की दुनिया में इस प्रकार जकड़ा होता है कि अगर वह कुछ ठीक करने के लिए अपना कार्य करने लगता है तो उसमें भी बाधा ही बाधा आने लगती है। तो ऐसी स्थिति में कोई दूसरा भी उसके लिए यह उपाय कर सकता है। और अगर आप यह चाहते हैं कि आप कुछ धारण भी ना करें, आप कुछ जाप भी ना करें और आप अपने साथ कोई ऐसी वस्तु भी ना रखें और फिर भी आप पहले जैसा अपना स्वास्थ्य ठीक कर सकें, पहले जैसी अपनी कंडीशन दोबारा कर सकें, तो उसके लिए भी आप काली गुंजा से अपना कार्य कर सकते हैं, स्वयं भी, और आप किसी और के लिए अगर यह कार्य करना चाहते हैं तो उसके लिए भी। दोनों ही स्थिति में आप इस कार्य को कर सकते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले अगर मैं बात करूं वशीकरण की, तो वशीकरण के लिए आपको अभिमंत्रित लाल गुंजा माला लेनी है। ध्यान रखें कि गुंजा माला को अभिमंत्रित करने की अलग अलग विधियां होती हैं। ऐसा नहीं है कि हम इसको धारण कर रहे हैं तब भी हम इसी चीज़ से अभिमंत्रित करेंगे, यानी इसी मंत्र से अभिमंत्रित करेंगे। अगर हम इसको अंतर्वस्त्र के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी उस व्यक्ति के अंतर्वस्त्र में इसको रख रहे हैं, तब भी हम उसी विधि से उसी मंत्र से अभिमंत्रित करेंगे, ऐसा नहीं है मित्रों।
गुंजा माला को अभिमंत्रित करने की अलग अलग विधियां हैं, अलग अलग उनका समय है। यह तीन प्रकार की होती है मित्रों। जिस प्रकार से यह आप देख रहे हैं, यह सफ़ेद गुंजा है, यह लाल गुंजा है और यह काली गुंजा है। इनका उपयोग अलग है, इनको अभिमंत्रित करने की विधि अलग है, इनको कार्य में लाने का इनका तरीका अलग है। तो हम बात कर रहे हैं वशीकरण की, जिसमें कि लाल गुंजा माला आपके उपयोग में आने वाली है। इसके लिए मित्रों, आप जिसको प्रेम करते हैं, जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं या किसी कार्य को निकलवाने के लिए आप उसको वश में करना चाहते हैं, आपका चाहे वह पति है, चाहे वह आपका कोई संतान है जो आपकी बात नहीं सुनता, आप उसको अपने अनुकूल करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपने उस व्यक्ति का अंतर्वस्त्र कोई भी प्राप्त कर लेना है, चाहे वह किसी भी जरिए आप उसका प्राप्त करें। एक अंतर्वस्त्र आपने उसका प्राप्त कर लेना है और उस अभिमंत्रित लाल गुंजा को शुक्ल पक्ष के प्रथम बुधवार को, ध्यान रखें, लाल गुंजा माला का मैं आपको बता रहा हूं वशीकरण के लिए, शुक्ल पक्ष के पहले बुधवार को आपने सुबह के समय स्नान आदि से निर्मित होकर उस अंतर्वस्त्र में इस प्रकार से अभिमंत्रित लाल गुंजा को रखकर उसको एक लाल कपड़े के अंदर डाल देना है और उसको लाल कपड़े में बांधकर, यानी इस अंतर्वस्त्र को अगर हम समझें तो इसको लाल कपड़े में बांधकर आपने पूर्व दिशा की ओर किसी ऊंचे स्थान पर रख देना है। ऊंचा स्थान चाहे वह छुपा कर भी क्यों ना रखना हो, जहां किसी की नजर ना पड़े, जहां किसी का हाथ इसको ना लगे, कहीं भी छुपा कर आपने इसको रख देना है पूर्व दिशा की ओर। आप स्वयं देखेंगे ऐसा कार्य करने के बाद किस प्रकार से जिस व्यक्ति का वह अंतर्वस्त्र है वह आपके ऊपर कभी हावी नहीं होगा, आपसे सदैव प्रेम से बात करेगा, आपके प्रति कभी उसके मन में कपट नहीं आएगा, कभी वह आपको धोखा नहीं देगा और जो भी कार्य आप उसको कहेंगे आपकी बात को समझेगा, सुनेगा और हर कार्य आपके अनुकूल करेगा। तो मित्रों, यह तो बात थी वशीकरण की। अब बात अगर करें कि काले जादू से जो पीड़ित व्यक्ति हैं वह किस प्रकार अपना इलाज कर सकते हैं या किसी और का इलाज कर सकते हैं, उनके लिए विधि यही रहेगी। अभिमंत्रित काली गुंजा हमारे द्वारा आप प्राप्त कर सकते हैं और अभिमंत्रित लाल गुंजा माला भी आप हमारे द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। अभिमंत्रित आपने काली गुंजा लेनी है। अभिमंत्रित काली गुंजा को कृष्ण पक्ष के प्रथम शनिवार को यह कार्य करना है। यह जो लाल गुंजा का आपने कार्य किया है यह शुक्ल पक्ष के प्रथम बुधवार को किया है और जो काली गुंजा का कार्य है वह कृष्ण पक्ष के प्रथम शनिवार को करना है और यह कार्य आपने संध्या के समय करना है। जिस प्रकार से यह कार्य आपने सुबह के समय किया था, यह कार्य आपने संध्या के समय करना है, यानी जब दो समय मिलते हैं, अंधेरा आने लगता है और उजाला जाने लगता है। उस समय में आपने उस व्यक्ति के अंतर्वस्त्र में सिद्ध काली गुंजा को इसी प्रकार से लपेटना है और काले कपड़े में इस अंतर्वस्त्र को लपेटकर दक्षिण दिशा की ओर किसी ऐसे स्थान पर रख देना है जहां पर इसकी किसी को नजर ना पड़े, ना ही किसी का हाथ लगे। इस कार्य को आप शनिवार को करेंगे, कृष्ण पक्ष के प्रथम। तो मित्रों, यह अंतर्वस्त्र जो आप उनका प्राप्त करेंगे, यह ध्यान रखें कि धुला हुआ ना हो। यह अंतर्वस्त्र उसका पहना हुआ हो जो कि धुला हुआ ना हो, ताकि उसके शरीर के जो कण हैं, चाहे वह उसके शरीर का पसीना है, चाहे वह उसके शरीर का गंध है, चाहे वह उसके शरीर का कोई भी कण है, वह उस अंतर्वस्त्र में अवश्य आया होता है और उसके जरिए आप इस कार्य को सफल बना सकते हैं। यह गुंजा से वशीकरण और काले जादू करने का तरीका है, यानी काले जादू को नष्ट करने का तरीका है। जिस भी व्यक्ति के अंतर्वस्त्र में आप इस काली गुंजा को रखेंगे, वह व्यक्ति दोबारा से अपने स्वास्थ्य को अच्छा कर पाएगा, अपनी नौकरी में तरक्की कर पाएगा और उसको कभी किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं सता पाएगा। तो मित्रों, उम्मीद करता हूं प्रत्येक जानकारी अच्छे से समझ आई होगी। अगर आप यह काली गुंजा और लाल गुंजा अभिमंत्रित करवा के हमारे द्वारा प्राप्त करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे हमारे व्हाट्सएप नंबर पर प्राप्त कर सकते हैं। तो मित्रों, हम फिर मिलेंगे आपसे किसी अन्य वीडियो में, किसी अन्य जानकारी के साथ, किसी अन्य उपाय, किसी अन्य टोटके के साथ। तब तक के लिए हम आपसे इजाजत चाहते हैं। Om Namo Narayan, Om Namo Narayan, Om Namo Narayan.